स्वागत है आपका Helios Coaching में। आज के इस वीडियो में हम हिमाचल प्रदेश बजट 2023-24 में मेंशन स्कीम्स का तीसरा पार्ट करेंगे, जो एच एस एल और एंटी एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम स्कीम लेंगे फिशरीज सेक्टर के अंदर। हिमाचल प्रदेश सरकार प्राइवेट सेक्टर में 20 हेक्टेयर के नए फ़िश पॉन्ड स्थापित करने जा रही है। पर्पज ये है कि फार्मर्स की इस सेक्टर में इनकम को इंक्रीज किया जाए। इसके लिए हिमाचल सरकार फार्मर्स और उससे रिलेटेड लोगों को फ़िश पॉन्ड कंस्ट्रक्ट करने के लिए 80 परसेंट सब्सिडी प्रोवाइड करेगी। साथ ही साथ हिमाचल प्रदेश सरकार नए ट्राउट फ़िश यूनिट भी स्थापित करने जा रही है। आगे बात करते हैं, हिमाचल प्रदेश सरकार पाँच छोटे बायोफ्लॉक फ़िश यूनिट्स, दो ट्राउट हैचरीज, तीन फ़िश सीड फील्ड्स और एक आइस प्लांट भी स्थापित करने जा रही है इस कार्य के लिए। साथ ही साथ ऊना के गगरेट में एक कार्प फ़िश फार्म भी स्थापित करेगी, जहाँ पर किसानों को इससे रिलेटेड ट्रेनिंग भी दी जाएगी। हिमाचल प्रदेश में फ़िश की थोड़ा सा हिस्ट्री देख लेते हैं, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। सन 1909 में एम एल होगल ने ट्राउट ब्रीड की फ़िश को हिमाचल में इंट्रोड्यूस किया था। फिर उसके बाद 1912 में ब्यास नदी के किनारे पर महिले फ़िश फार्म स्थापित किया गया था। इसके बाद सन उन्नीस में सुजान बल पतली कूल में एक फ़िश फार्म स्थापित किया गया, जिससे कि ट्राउट फ़िश की जो ब्रीडिंग है उसको प्रमोशन मिल सके। हिमाचल प्रदेश सरकार के अंतर्गत छह ट्राउट और छह कार्प फ़िश फार्म्स आते हैं, जो इस प्रकार है। ट्राउट फ़िश फार्म्स आप यहाँ देख सकते हैं, पतली कुल कुल्लू में है, बरोट मंडी, सांगला किन्नौर, होली चंबा और धमवारी जिला शिमला में। उसी तरह से कार्प फ़िश फार्म्स की अगर बात करें तो दियोली बिलासपुर में एस्टेब्लिश है 1960 में, अलसू मंडी, दियोली ऊना, कांगड़ा, सुल्तानपुर चंबा और नालागढ़ जिला सोलन में स्थापित किया गया है। अब हिमाचल प्रदेश में मछलियां कौन से प्रमुख ऐसी लेक्स हैं जिनमें मिलती है? सबसे पहले नाम आता है गोविंद सागर लेक का, जो कि सतलुज नदी द्वारा बनाई जाती है जिला बिलासपुर में। उसके बाद पोंग रिजर्वायर ब्यास नदी द्वारा जिला कांगड़ा में। रंजीत सागर डैम जो रावी नदी द्वारा बनाया जाता है वो पंजाब और जम्मू कश्मीर बॉर्डर पर है। साथ ही चमेरा लेक जो कि रावी नदी द्वारा बनाई गई है डिस्ट्रिक्ट चंबा में है। तो ये चार जो लेक्स हैं बहुत ज़्यादा हिमाचल को फिश इकोनॉमी के अंदर प्रमोशन में हेल्प करते हैं। आगे हम स्कीम की बात करेंगे, सेक्टर है पंचायती राज एंड रूरल डेवलपमेंट। इसमें हिमाचल सरकार ने किया है कि जो हमारे मनरेगा वर्कर्स हैं स्टेट के, उनका मानदेय यानी कि डेली जो वेज है उनका वो रुपये 240 कर दिया गया है। और जो ट्राइबल एरियाज में मनरेगा वर्कर्स हैं उनका डेली वेज बढ़ाकर टू नाइन्टी फोर रुपीज़ कर दिया गया है। इसी के साथ ही अर्बन डेवलपमेंट में हिमाचल प्रदेश सरकार के साथ मिलकर हिमुडा एक नया टाउन शिमला के जथिया देवी में एस्टेब्लिश करने जा रहा है।
कनेक्टिविटी की बात करें रोड्स एंड ब्रिजेस में, रोड्स एंड ब्रिजेस में हिमाचल प्रदेश का टारगेट है 2023-24 में हिमाचल प्रदेश की प्रेजेंट जितनी सड़कें हैं उनका विस्तार करके 41,000 किलोमीटर्स करना। साथ ही साथ नए roads, cross drainages, metal road और नए 27 ब्रिजेस को नाबार्ड की हेल्प से अगले आने वाले साल में शुरू करना। अगली स्कीम है राजीव गांधी स्वरोजगार योजना। इसके तहत Himachal Pradesh government financial support करेगी उन लोगों को जो मशीनरी और इक्विपमेंट परचेज करना चाहते हैं अपना डेंटल डेंटल क्लिनिक खोलने के लिए, ई टैक्सी परचेज करने के लिए, या एक मेगा पावर का सोलर पावर प्लांट प्रोजेक्ट लगाने के लिए, साथ ही साथ या फिशरीज में और इसी भी तरह के और भी सेक्टर जहां पे वो अपने इकोनॉमिक ग्रोथ कर सकते हैं, अपनी इनकम बढ़ा सकते हैं। तो गवर्नमेंट की तरफ से ही असिस्टेंस उनको फाइनेंशियल कि इनसे रिलेटेड वो अपने मशीनरी और इक्विपमेंट परचेज कर सकते हैं, गवर्नमेंट उनको पूरा असिस्ट करेगी। इसके बाद बात करते हैं यूनिटी मॉल की। यूनिटी मॉल के अंदर हिमाचल प्रदेश के अंदर जितने भी हैंडीक्राफ्ट्स हैं, आर्ट एंड क्राफ्ट्स हैं, उनको एक छत के नीचे लाना है, जो कि वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट को प्रमोट करने के लिए है और इसको नाम दिया गया है यूनिटी मॉल। ये स्टेट गवर्नमेंट द्वारा एस्टेब्लिश किया जाएगा। इसमें एक छत के नीचे हिमाचल प्रदेश के जितने भी DI tag product, GI tag products हैं, उनको शोकेस किया जाएगा। हैंडीक्राफ्ट्स रिलेटेड जितने भी हमारे आर्टिफैक्ट्स हैं, हमारे एंशिएंट हैं, उन सब की भी प्रदर्शनी लगाई जाएगी। ये भी एक इनकम सोर्स बढ़ाने का तरीका है। आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। Helios Coaching के साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।